सब्सक्राइब करें चैनल को और साथ ही घंटी का आइकन भी दबाएं ताकि नए वीडियो की सूचना आपको मिलती रहे। जय संतोषी मां। दोस्तों, आपका स्वागत है। आइए जानते हैं आज आपकी राशियां क्या कहती हैं और आपका दिन कैसा रहेगा। शुरुआत करते हैं वृश्चिक राशि से। 5 जुलाई 2024, दिन शुक्रवार। एक बुजुर्ग व्यक्ति आपको विचार करने पर मजबूर करेगा। योजना बनाना और प्राथमिकताएं तय करना आपकी विशेषता है। अपना काम करें, सब ठीक होगा। शांति बनाए रखें और धैर्य से काम लें। कोई आज आपसे मिलने आएगा। अपनी सेहत और आराम का विशेष ध्यान रखें। जल्द ही ऐसी वित्तीय स्थिति बन रही है जो आपके लिए लाभकारी सिद्ध होगी। अभी आप पार्टी का जीवन चाहते हैं ताकि क्लब और समूहों में अपने मित्रों के साथ समय बिता सकें। प्रशिक्षण में भाग लेने और नए कौशल सीखने के लिए मेहनत जारी रखें। बातचीत में दुश्मन के इरादों को नजरअंदाज करें। इसके बाद प्रियजनों के साथ समय बिताकर आराम करें। आपके महत्वाकांक्षाओं को पूरा करने का यह अच्छा समय है और आप आज बेहद भाग्यशाली हैं। आपकी कड़ी मेहनत का परिणाम समृद्धि और प्रतिष्ठा के रूप में निश्चित रूप से मिलेगा। आप क्या करना चाहते हैं या आप क्या कर सकते हैं, यह इस पर निर्भर करता है कि आप क्या सोचते हैं। जब सेहत से जुड़ा मामला हो तो खुद को अनदेखा नहीं करना चाहिए और सावधानी बरतनी चाहिए। आपका पैसा तभी आपके काम आएगा जब आप उसे संचित करेंगे। इस बात को भली भांति जान लें, क्योंकि आने वाले समय में आपको पछताना पड़ सकता है। परिवार में नए सदस्य के आगमन की खबर आपको उत्साहित कर देगी। समारोह आयोजित कर इस खुशी को सबके साथ साझा करें। आपका प्रिय आज कुछ खिंचा खिंचा महसूस कर सकता है, जिससे आपके दिमाग पर दबाव बढ़ेगा। कार्यक्षेत्र में आपको हर कोई गंभीरता से सुनेगा। आपके पास समय होगा, लेकिन फिर भी आप कुछ ऐसा नहीं कर पाएंगे जिससे आपको संतुष्टि मिले। बिना बुलाए किसी मेहमान के आने से आपकी योजनाएं गड़बड़ा सकती हैं, लेकिन आपका दिन खुशनुमा हो जाएगा। घर के किसी वरिष्ठ सदस्य के मार्गदर्शन से आपका कोई कार्य हल होने की संभावना है। कामकाज और परिवार में बेहतरीन तालमेल बना रहेगा। बच्चे और युवा अपने लक्ष्य के प्रति एकाग्र रहेंगे। कई संपत्ति संबंधित मामले किसी अधिकारी की मदद से सुरक्षित हैं। लोगों के आपके प्रति विचारों को समझने की कोशिश करें। कुछ लोगों के साथ प्रयास करने के बाद भी रिश्तों में सुधार नहीं आएगा। परिवार के कुछ लोग आपके खिलाफ हो सकते हैं, लेकिन अपने निर्णय लेने में आप सफल साबित होंगे। आर्थिक पक्ष के बारे में फिलहाल किसी भी व्यक्ति के साथ चर्चा न करें।
काम में बदलाव करने के लिए और प्रयास बढ़ाने की जरूरत है। पार्टनर से मिल रही मदद स्वीकार करें। परेशान करने वाली बातें भी पार्टनर की सहायता से दूर हो सकती हैं। आज लो बीपी के कारण तकलीफ होने की संभावना है। आज का दिन आपके लिए किसी बड़े लक्ष्य की प्राप्ति के लिए महत्वपूर्ण रहेगा। कोई भी जोखिम भरा काम न करें। यदि आप किसी काम को लेकर लंबे समय से परेशान चल रहे थे तो वह भी पूरा हो सकता है। आप अपने महत्वपूर्ण कामों पर पूरा ध्यान लगाएंगे और उन्हें पूरा करने में आसानी होगी। व्यापार में आपको मनमाफिक लाभ मिलने की पूरी संभावना है। हालांकि यदि आपने प्रॉपर्टी से संबंधित कोई लेन देन किया तो उसमें आपको बड़ा नुकसान हो सकता है। आपको अपनी किसी पुरानी गलती से सबक लेना होगा। आप जीवन साथी के साथ कहीं घूमने भी जा सकते हैं। किसी निकट संबंधी के साथ वाद विवाद बढ़ने की आशंका है, लेकिन वर्तमान परिस्थितियों के कारण धैर्य बनाए रखना ही उचित है। तनाव लेने से परिस्थितियां और अधिक विपरीत महसूस होंगी। इस समय किसी भी तरह का लेन देन न करें। लव लाइफ की बात करें, अगर आप किसी रोचक और खुशमिजाज व्यक्ति को डेट करना चाहते हैं तो आपको अपने रूटीन में बदलाव करना पड़ेगा, नहीं तो आपका संबंध फिर से उसी नीरस स्तर पर पहुंच जाएगा। अपनी लव लाइफ में बदलाव लाने के लिए आपको खुद को अंदर से बदलना पड़ेगा। अगर आप सिर्फ अपनी ड्रेसिंग भी बदल लें तो आपको अंदाजा भी नहीं है कि आप में कितना खुशनुमा बदलाव आ जाएगा। जीवन को रोमांचक और उत्साहित बनाने के लिए अपने साथी के साथ छुट्टियों पर जाएं और अपने प्रेम का प्रदर्शन करें। प्यार को रंगीन बनाने के लिए आपके प्रयास जरूरी हैं। विवादों और मुकदमेबाजी जैसी बाधाओं को आप अपने साथी के साथ मिलकर चुटकी बजाते ही दूर कर लेंगे। आज आप अपने साथी के साथ अपने भविष्य के सपनों को संजोना चाहते हैं। तनाव दूर करने के लिए साथी के साथ बिताया समय लाभदायक होगा। अपने साथी से अपनी धन और आर्थिक स्थिति के बारे में भी सब कुछ साझा करें। प्यार में बढ़ोतरी के लिए किसी जादू की उम्मीद न करें। आपके प्रयास से ही यह फलेगा और फूलेगा। करियर की बात करें तो आज सब कुछ भूलकर अपनी शक्ति और प्रदर्शन पर विश्वास करें। धन के नुकसान से बचने के लिए आज आरण लेने या देने से बचें। आपकी प्रतियोगिता की भावना आपको आगे बढ़ने के लिए प्रेरित करेगी। अपने अधीनस्थ या सेवक की तारीफ करें क्योंकि वे आपके लिए कड़ी मेहनत करते हैं। आज का वक्त है अपनी महत्वाकांक्षाओं को पूरा करने के लिए प्रयास करने का, जिनके बारे में आप लंबे समय से सोच रहे हैं। आपकी कड़ी मेहनत अब रंग लाने वाली है और आपकी कौशल अब कार्यस्थल पर भी पहचानी जाएंगी, जिससे आर्थिक लाभ होगा। बड़ी उपलब्धियों के लिए बड़ी महत्वाकांक्षा की आवश्यकता होती है, इसीलिए हो सके तो बड़ा सोचें।
आप अपने सबसे अच्छे आलोचक हैं। अपनी स्थिति का विश्लेषण करें और उसके अनुसार कार्य जरूर करें। आपको काम के अनुसार चलने के लिए अपने आप को प्रेरित करने की आवश्यकता है। ध्यान केंद्रित करें ताकि आप नीचे की ओर न जाएं। समय के साथ आपको बड़ी जिम्मेदारी सौंपी जा सकती है, तब तक निरंतरता बनाए रखें। समय आपके पक्ष में है। अनुसंधान के साथ सुनियोजित निवेश करें और आगे बढ़ें। कारोबार में अपनी योग्यता और प्रतिभा के बल पर आप कोई उपलब्धि हासिल करने में समर्थ रहेंगे। बस अत्यधिक मेहनत की आवश्यकता है। साझेदारी संबंधित व्यवसाय में लाभदायक स्थितियां बन रही हैं। ऑफिस में किसी प्रोजेक्ट को लेकर तनाव बना रहेगा। दूसरों की लापरवाही से कार्य में बाधाएं आएंगी। दोपहर में वाहन प्रयोग में सावधानी रखें। निकट के लोग विपरीत हो सकते हैं। व्यापार में चिंता रहेगी और नौकरी में मनचाहा काम नहीं मिलेगा। शाम को समय अनुकूल रहने की संभावना है। परिवार के साथ भ्रमण पर जाने की योजना बनेगी। शरीर के विभिन्न स्थानों पर दर्द हो सकता है। अब समय आ गया है कि आप अपनी शारीरिक समस्याओं से मुक्ति पाने के लिए अपने आप को मानसिक तौर पर मजबूत बनाएं। आपको यह भी समझना होगा कि मानसिक स्वास्थ्य का शारीरिक स्वास्थ्य पर काफी प्रभाव पड़ता है और आप में किसी भी शारीरिक समस्या से पार पाने की मानसिक शक्ति मौजूद है। अपनी मानसिक शक्ति में विश्वास रखें, आपको चकित कर देने वाले नतीजे मिलेंगे। आज का उपाय, गरीबों को दान पुण्य करें, यह बहुत शुभ रहेगा। जीवन में हमेशा सकारात्मक सोच के साथ आगे बढ़ें। आपका दिन शुभ हो।